भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवंपूर मुक्यमंत्री बाबुलाल मिरांडी आज अपने संकल प्यात्रा के दूसरे चरण की शिर्वात किये। जबा को संबोदित की। शिर्मरांडी ने हमेंद सरकार की विफलताओं, सत्ता सम्मोशित, प्रुस्टाचार इवं धुस्त विविधी विवस्ता को उजागर की। उन्होंने मोदी सरकार द्वारा राज्य की विकास की लिए गए कारियों को भी बिटाया। उन्होंने कहा र राज में खान खनीज, बालू पत्थर की लूट मची है और लूटेरों को सरकार का संग्रक्षन प्राप्त है क्योंकि सत्ता में बैठे लोग ही लूट में शामिन है। उन्होंने कहा कि महाजनी प्रथा से गरीबों, आधिवासियों को मुक्त कराने की बात करने वाले मुक चॉलियों उस पर कप जाकर बैठेंगे और शिकायद करने पर उल्टा मुकदमा भी दर्श कर देंगे। को लूटने से कौन रोक सकता है। उन्होंने कहा कि मुक्यमंत्री ब्रस्टाचार में आकन डुबे हैं और जब इस बात को बोला जाता है तो उनको बुरा लगता है। इडी का बुलावा आता है तो भाचपा सरकार मोधी सरकार को परिशान करने का आरुप लगाते हैं। ब लोगों ने उन्हीं जेल भेजा था। कहा कि लूटेरे एक ज्यादा दिन नहीं बचेंगे उन्हीं जेल जाना ही पड़ेगा। उन्हें कहा कि मोधी सरकार की योजनाएं गरीबों तक नहीं पहुंच रही हैं। या सरकार केंद से भीजे गए चावल को भी लितवा रही है जबकि पिछली भाजपा सरकार ने पहाडों पर पहाडिया भाई बैनों को राशन पहुंचाने की विवस्ता बनाई थी। हर घर नल जल योजना भी ब्रश्टाचार की सिकार है। पदा दिकारियों ने कहा कि 80% सरकार के खजाने से निकाल ली लेकिन प्रगती सुनने प्रश्ट, निकम्मी और विकास विरोधी सरकार को उखार फेकने के लिए संकप बिनाने के लिए जात्रा चल रही है। दो हजार चौबिस में उन्होंने नरिद्र मोदी जी को तीसरी बार पिधान मंतरी बनाने के लिए भाजपा को जिताने का अहवान किये। कहा प्रदे आसवाल पुस्पकर्ण आधी कई लोग सम्मेलिक थे। अगर आपके साथ प्रदेश फड़ा रहेगा, हम आपके साथ फड़ा हैं, आपके नेता आपके साथ फड़ा रहेगा, आप बंदोलों किजिए। इस फड़ेश से हेमें चोरेंडों मैं से जे भेज़ कर रहा हूंगा, और अबाब लादना रांडी को मैं मुख्वल प्रीवन मैं कर रहा हूंगा, कि奢़ एक सामदाय के लोग की जोआने का काम करना है, आप एक ही समुदाय के बीसमें पिटास क्यों करना चाहत लाएँ, आपने, जितनावी सब्सक्राइब लिए लेकिन मस्जिदों में चार पराप ने दिया है इसको किस तरह रोका गया है और जो सरकार है सब्सक्राइब लेकिन तो यहां की सब्सक्राइब करता है जो तुसरे लोग है और अपने पार्टी के लोगों के कान में करता है मैं मद्धुफुर में रहता हूँ और मद्धुफुर के लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ और लिए यहा रहा हूँ मत्धुफुर के जंटा के लिए काम जटता हूँ तो से ऐसे लोग है जो रात को नहीं दिन को ही सफना देखता है कि गंगा सींचे ना पैसे बोले सो जाएगा गंगा सींचे साथ मदूबूर का चलता है आपकी सबने देखने से मेरा कुछ भी करने आगा तो इसलिए बावुलाल मरंडी के नेद्रतु में कई कार्शक्रण में हम लोग सभी कार्श करता जो बुजुडब है जंसन से थे हम लोग वहाँ पर गया थी बावुलाल मरंडी का यति हासित दिन है जो पंडित अटल विहारी बाच्वे इस देश के परान मंद्री थे और उ पुलाल मरंडी की जितना भी हम लोगो मार्ट गर्शन यहां से मिलेगा जिन्होंने पर्देश अद्रत बंते ही पार्टी के पर्देश की कमेटी भी खोशना भी नहीं हुई और इन्होंने सक्क्रण जाता कि शुरुबात करते हैं शक्रण अगर से बलेद के भोगना की इस कि बावला ओनाडी को में रेदर से बढ़ाई करता हूं कि आपके स़र्कार से थादी दकार पार्टी राटी करकाता हूं में नई उप्सा आ गयी है और थादी हमारे सब्सम्रें को उखान को फटेगे हैं और शाथ करन में आपके निदूत में एक अच्छी सब्कार विकास प्रपना काल गर्ण काल गर्ता ले रहे हैं तो प्रण करता है रादी तो जिवरें का मतलूतों में पिस प्रूस्पना करें तो आपके लिए हम रखाने के लिए हम रखाथ लेकिन आप गल्पना करें कि बाबुलाल जी संद्ध याकरा लेकर क्यों दिखें अभी जैसे रजगीर शी ने कहा कि अभी गोशित नहीं है लेकिन बाबुलाल जी नीकल लिए और चाहे हमारे पार्टी को हो या दूसरे पार्टी को हो पहली बार किसी नेता ने ये पैसला किया कि बिना चुनाव उसको 81 थी 81 विदानसवा खूंदना एक बड़ा संद्ध कि आरutor अगया ये लिए दिखाता है कि नेता जीजों को समझना चाहते जिन बातों की रंध aquest हो यहां। तो यह बावुलायों जी फुक्सेश देखना चाहता है और जो विकास के काम उप्रे अब ही बैटे-बैटे बावुलायों जी दह देते थे कि स्यामाप्रसाद मुफरजी का जो धर है। उसका प्रेश्य का उफ्रस्य स्कूल में आये हैं तो यहाँ से एक गशाव था स्यामाप्रसाद मुफरजी का क्या लेना जेना चाहताए! मन्यकारा की जब आप अख्र मंत्री बनिये का तुस्यामा के साथ मंधर्जू जी के नाम पर यहां एक बड़ा इंसी चूप हम लोग बनाएंगे, एक बड़ा चेंट बनाएंगे, जरी भावुलादी यहीं कूछ रहे हैं। मॉंगर्स के मंत्री है, रामिश्वा उराओं जी, उनके भी रेके केहारे अचल जाए। और जब लोगी जी करते हैं कि ना खाएंगे ना खाने देंगे, मैं DGP के भी कारी करता हूँ, बता दे रहा हूँ। भार्पी जंदा पार्टी केंदी को केंडिगेट गिरिदी से जो हमारे गढ़ाय करें, निरभै साहबाती उनके यहां में रेक्षित है। तो जो भी कहीं पसाद है, उसमें सब को जो है परिशान होने के आपशक्त है। बावुलार मराणी के उपर लगातार केस हो रहा है। मैं आपको जानकारी नहीं होती है। बावुलार जी बहुत ही सहज आदमी है, साधारण आदमी है। वो केस मैρη केस के बाहरे महिमें साथ काचा करते हैं। कि उसमें बावुलार जी के उपर पिछले तीन दिन में घर कम पाँच केस को जए और उसमें हमारे जैसे काई करता हुए। प्लेक जिंता की बात है। और मैं इस संतल्प आप्णा में एक चीश संतल्प लेकर कर सकता है। कि हमारे नेता आप्णों की यह जो संतल्प आप्णा है यह दो चीजिएंगें। कि 2024 में नरे धर्मोदी जी को देश का अफ़रामंत्री बनाना है। और 2024 में सी बावलाल मराणी जी को इस देश का मुख्रामंत्री है। और जो हमारा नेता है उसके उपर इनी केस होगा। उसको पहले आप जैसे लोगों की आवशक्ता बात में पढ़ेगे। क्योंकि आखी के तातर के कारण अमारी काज़त है। उसको दिसिकान दूबे जैसे चूजना पड़ेगा। पहले मेरे उपर को इस होगा। फिर बावलाल माराणी जी उपर को इस होगा। कि नायक ने रहेंगे। आपको जेल भेजाने। आपको जेल भेजा जाया। और यहां के मंत्री के जेजों में बादे करी। वो फिर मैं दोड़ा दे माहुंकर ने के जहां। कि गेले कार्म पेड होता है। बताया उसका क्या थास्के। वो एकवारी फंदेता है। एकवार फंदेता है। तो यह मुखियां का भी जुनाम ने कटपाएगा। यही वाता है आपके साथ। और जितने लोग हैं सब को सलाजना के पीछे ले जाएंगे। जिसको जहां भागना है भागे। और जो मैंने नारा दिया। कि भाग है मंत्वाग। जितना भागना है भागो। यह संतल्पने लिए आगे बढ़ती रहेगी। और हम तुमको जो है भगा के भारकट से बाहर करतेंगे। पेरों की घर्ती रही है। और वास्तों में मैं आज उस धरती को पज़ितों में नमन करता ह। और कि मैं अपने बातों को आप सब के सामने है। आज की जनदा जाली तीनों गड़ बंदन की सरकार चल भी है। राज के मुकमंत्री एमान सविंदी के नेटित में चलता है। और आज की इस विधान समझ शेत्र से भी जो विधायत हैं पिसले चुनाओं में जीते हैं। और वह भी राज के मंत्री है। उनके बारे में आप सब लोगों काफी बातें हो चुकी है। तो आज हारखट भी क्या हिस्तेती हैं सरकार के जिमें जो काम होता है। सरकार के जिमें पहले तो लोगों से क्या लोग उमीद करते हैं कि भई लोग इन आउडर दिख रहेगा। पानौन देवस्ता की लोगों। कि यह लोग सुरचित च्छियों दे सकेंगे। लेकिन आज जारखट प्रुदेश की जो हादात है। इस राच में आज कहीं भी लोग सुरच चलें। अब इस प्रुदेश की अंगर में चोरी, टकैटी, हर्त्या, आपहारा, यह आम हो गएंगे। अब यहां तकि आप तो अपराधी देखाओं हो करके देऊसायों को उपर के स्कार्शन करते हैं। वाटसम में लोग मेसेज भेचते हैं कि इतनी पैसा दो और पैसा नहीं दोगे तो फिर आपको जान से मान दियाता है। और पुलीस के पास लोग जाते हैं तो पुलीश को आरे कहते हैं कि आप राज़ियों से अब लेदे करके मामला सच्टा लोगा। मतलब क्या हिस्तिति है इस राज्यकी कितनी खैयावा हिस्तिति है आपिस से अंधाज लगा सकते हैं। और वास्तों में अगर लोग जब पैसा नहीं देते हैं तो उनकी हप्या कर दे जाते हैं फिर पुलीस कुछ चर भी भी नहीं तो आज इस प्रुदेश की यहालत है और इसलिरे मैं यह काता हूं कि मैं अधिर आपराद मित्री घौक करके आपराद पैसे कर रोए इस आ कारण जोहीं हो सकता है यह तो सरकार कमजोर है या सरकार की उसमें संव्लिक वह मानता हूं अँकrie लोग जो가 हैंं तो हिमत है तब तो एक ही बात बनता है कि अपरादियों से कहीं न कहीं उनकी साथ गाठ और अपराद उसे जो पुलीस पैसे वसोश दिये लगता है कि वो पैसा भी उनकी यहां तक पहुंस ता है और इसलिए आज इस पुलेश की अंदर में अपराद हो गया है अगर हम इसी बार को बोलते हैं तो सब्सक्राइब को नहीं जानता है कि इस प्रदेश की अंदर में क्या हो रहा है किस प्रकार से अपराद बढ़ रहा है और आज तो मैं लोगों से कहता हूं पुलीस का काम क्या रहा गया पुलीस को किस प्रकार से इन्होंने उप्योग करते हैं पुलीस का काम था अपरादियों को पकड़ना चीज में डालना उनको सजा देना लेकिन आज पुलीस का काम इन्होंने क्या कर दिया जार्थर में पुलीस यही काम करते हैं सरकार के विरोध में जो लीगते हैं कि उनके उपर केस करो यहां कि आपके सांचक्स कि निए पीन दरदर से अर्वीक उपर केस किया और और उनके उपर केस कियाई कि अधिक परीपत्ने के उपण भच्चों के उपर यही किसी को यह चोड़ा नहीं पुर्इचार कन्त पुलीस सरकार के दिरोद करो उनको परसाइं करो उनको जेल में डालो यानि पुलीस को ये काम एक दे रखा है और दूसरा काम तो मैंने कहा कि वसूले में लगा रखे और इसलिए आज इस पुलेश के अंदर में ये अपराद हो रहा है इसलिए आप सबी वायों बद्दों से मैं यही दिवेदन और यही अपेद करने के लिए आया हूँ कि अचौरत है कि हमें संकल्प लेने का कि आज अगर हम संकल्प ले तो वह इस राज़ से इस सर्कार को उखाड ठेकना है तभी जार्खन में अमंचे आएगी और तभी जार्खन में लोग स्वरचित होंगे तभी दूसरा जो मामला है सरकार से लोगते फ़रस्क आचारा रहा है कोई काम नहीं होता है ही काम लोगताए लगता है कि животे सब्सक्राइब करते हैं तो बोलता है दस सब्सक्राइब करते हैं अब करते हैं विडियो साथ तो पूछते नहीं हो सब्सक्राइब करते हैं जो हमें लोग बताता है लेकिन हम आप से फ़ोड़ा इफाली जानकारी तो सब्सक्राइब करना चाहते हैं जो हमें लोग बता है ह greasy से कि आप लोग को सच है तो आप सबको से सावित कर बता देजेगा के लिए आप पुरसी में जगा नहीं है बल्कि ऐसी थास्ट लोगों की जगा का है बताता है यहां यथ बचाना के लिए बड़े देली से बड़े बड़े वकीलों को बड़े लोयर को ले करके आ जाए जीतना खाचा करना है खाच करना है जीतना बहुत करना है बात करा ले लेकिन जो भरस्त है तो वो भरस्त है और उनको चाना ही पड़े लिए सरकार को बचाने के लिए पैसा लियाता हुनी के सरकार में सिधी आई वालों ने पकड़ करके सिगूर सोयं को तिहार जील में बंद करती आता है तो बताओ भई आप गड़बड़ करेंगे सरकार चाहेंगे इस किसी के भी रहे और आप तो देश के प्रान मंत्री नरेंदर बोदीगी है जो छप्तनी शीना काम के काते ना खाएंगे ना खाने देंगे और इसके बाद अगर आप खा रहे हो इसके बाद अगर आप भूट रहे हो तो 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 जगह तो वहीं होगे ने होटवार मेहीं तो अच्छी स्थिकी है इस प्रोदेश के ही जुदा शुकी अगर देश करते हैं तो आज़ जो प्रोदेश करते हैं तो आज जो इस प्रोदेश के अंदर में जो भृस्का चार्टी या सीमा है वो कहीं भी किसे से छुपा हुआ नहीं है सब देखते हैं और इसलिए निकार कि आप और तो और छोड़ने के जमीन की वहीं आप नहीं इस प्रोदेश के अंदर में किसी कभी काम तो कहीं बाद लोगों से करते हैं अगर आपकरी खाली जमीन धर दौर भी ताला बंद करके 20-25 दिन के लिए कहीं बात चले गए तो पता चला कि हेवन सुरें के बुंदे आ करके दलाल आ करके आपको उस घर को भी कपजा कर लेंगे और पुलीस के यहां जा करके कहिए यहें एसरी के यहां जा करके कहिए तो और आपको सुनने वाला नहीं होगा और करते हैं आधिवाशियों के लिए राजमिति करते हैं ब्रोज भोलते हैं कि हम धरीद के देखते हैं यहां तक वो करते हैं कि महाधन को हमने भगाया लेकिन आप तो खूद ही बढ़के महाधन बन गए हैं और इतना बड़ा महाधन बन गए हैं तो उनका दस्ताव में थोड़ा सा गरा देखते हैं तो यतनी सारे दस्ताव पीछे और यह मैं कहा रहा हूं इसा नहीं सो से अधिक दस्ताव रहें तो बड़े बड़े लोयर को लिए उन लोग को बचाने के लिए सुप्रीम कोट में केस कर रही तके उनके ओपर कोई सिखी आये का जाच नहीं हो एडि का जाच नहीं हो भाई अगर यह गड़बड नहीं किये हैं तो इतना पैसा महांगे वोकिल को जो खर्च कर रहें हैं कि सिखे जा करते बगा देते हैं यह दिया उपिस में कि हमारी इतना प्रोपर्टिंग इससे हमने पैसा चमाया है क्या दिक्तर क्या था